सीमा मीना जो है प्रेग्नेंट है।
सीमा जब गोलियां आई तो 16 26/11 हुआ, गोलियां आई तो संसद भवन पे हमला हुआ, गोलियां आई तो पुलवामा हुआ, कांड हुआ। अब डोली आई है तो 0 नंबर के कपड़े भी आएंगे।
सीमा को तो जो अब है फिल्मों में भी ऑफर मिले हैं फिल्म में काम करने का।
अब दोनों बातें आप करवा रहे हो, माँ भी बना रहे हो, और फिल्मों की शूटिंग करा रहे हो, कैसे करेगी कूद कूद के?
हाँ। हाँ। हाँ।
तो पहले तो माँ बनेगी, फिर फिल्म की बात करेगी।
कि कहा जा रहा है कि लप्पू सा तो Sachin है, बोलना उसे आवे ना, और ये seema haider मिल गई, क्या कहें?
अरे साहब, ये केवल Sachin की बदनामी नहीं है।
हाँ।
Sachin की बदनामी तो होगी नहीं, सीमा का तो Sachin का प्यार पक्का है, वो तो टूटेगा नहीं।
जी। जी।
लेकिन इन मीम से मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ कहता हूँ, इन सारे मीमों पे केस डालूंगा मैं, जो बनाए लोगों ने।
seema haider जब से पाकिस्तान से भारत के अंदर आई हैं तब से जो है वो कई बार सुर्खियों में आ चुकी हैं। हालांकि वो लगातार सुर्खियों में चल रही हैं। अब ये खबर सामने आ रहा है कि seema haider जो है पहले तो प्रेग्नेंट है, दूसरी खबर ये है कि उन्हें जो है फिल्मों में काम मिल गया है, और तीसरी खबर ये है कि seema haider जो है अब कहीं ना कहीं उन्हें जो है नागरिकता मिलने की बहुत करीब है। अब इन तमाम मुद्दों पर जो है हमारे साथ seema haider के वकील साहब और सुप्रीम कोर्ट के senior advocate doctor AP Singh ji हैं, इनसे ही बातचीत करते हैं क्योंकि ये तो जो है बहुत करीब से जानते हैं, पूरे केस को देख रहे हैं, पूरे मामले को देख रहे हैं। Sir, Delhi Uptodate में बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत स्वागत। लेकिन सबसे बड़ी खबर, सबसे पहली खबर, महत्वपूर्ण खबर यह है कि seema haider नहीं, Seema Meena wife of Sachin Meena है।
हाँ,
आगे से अब यही बोलिए आप, फिर बोलिए Seema wife of Sachin Meena, Meena के वकील।
Seema wife of Sachin Meena जो है, अच्छा वकील साहब जी ये बताइए seema haider क्या प्रेग्नेंट है?
सीमा मीना होगी तब बताऊंगा ना, मैं क्यों बताऊं?
माफ कीजिए, सीमा मीना जो है प्रेग्नेंट है।
सीमा जब गोलियां आई तो 16 26/11 हुआ, गोलियां आई तो संसद भवन पे हमला हुआ, गोलियां आई तो पुलवामा हुआ, कांड हुआ।
जी।
अब डोली आई है तो 0 नंबर के कपड़े भी आएंगे, छोचक भी आएगा, ड्राई फ्रूट भी आएंगे, फल फ्रूट भी आएंगे, ढोल मजीरा भी बजेगा, खुशियां भी आएंगी, तो सब कुछ खुशियां आएंगी। जब आती है हमारी बहन बेटी कोई भी आती है तो उसके आने के साथ साथ, विवाह के साथ साथ ये भी एक अगली रस्म होती है। खुशियां आएंगी तो निश्चित तौर पर खुशियां आएंगी।
मतलब जिस पाकिस्तान के पास खाने के लाले पड़े हों, महंगाई इतनी पड़ी हो, उनसे आप उम्मीद रख रहे हैं कि वो जो Sachin के ससुराल वाले हैं वो यहाँ पे कुछ भेजें?
अरे उनसे कौन मांग रहा है?
हाँ।
उन्होंने तो करके दिखा दिया। आप कह रहे खाने के लाले पड़े, आप कह रहे कटोरा लेके घूम रहा।
हाँ।
अंजू गई, फातिमा बेगम बनी, वाइफ ऑफ नसरुल्लाह बनी, 2 ही दिन में वीज़ा मिल गया, 2 ही दिन में पहुंच गई और 2 ही दिन में उसका निकाहनामा हो गया। काजी, वकील और गवाह मिल गए, निकाहनामा रजिस्टर्ड हो गया, मैरिज के लिए सेशन कोर्ट में कागज़ लग गए, मैरिज रजिस्टर्ड हो गई। 2 ही दिन है अभी, अभी 2 दिन से ऊपर नहीं हुए।
वलीमा हो गया, सुहागरात हो गई, हनीमून हो गया। हरी हरी चुनरिया आइसोलेटेड पहाड़ पे एकदम ड्रोन कैमरा लगा के लहरा के वीडियो रिकॉर्डिंग हो गई। कोर्ट ने 50 सुरक्षाकर्मी उसको दे दिए गए सुरक्षा के लिए। डीआईजी पाकिस्तान पुलिस के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी कि अंजू ने मुस्लिम धर्म ग्रहण कर लिया है और अब वो फातिमा बेगम वाइफ ऑफ नसरुल्लाह हो गई हैं, ये निश्चित हो गया। अब क्या हुआ, 1 करोड़ के तोहफे उन्हें मिल गए। दो ही दिन में 40 लाख का प्रॉपर्टी मिल गई, मकान मिल गया। दो ही दिन में रेशमी मलमल का उनकी साइज का बुर्का सिल गया। पहले से तो सिला नहीं था, जब पहुंची तुरंत सिल गया।
जी।
दो ही दिन में वो पर्दा नशीन महिला जो कोर्ट में गई थी बुरके में, वो दो ही दिन में एक अच्छे होटल में बैठी हुई 9 पुरुषों मर्दों के साथ बेपर्दा होके डिनर कर रही है। उसके निकाहनामे और मैरिज रजिस्ट्रेशन और वीडियो और फोटोग्राफ पूरी दुनिया के न्यूज़ चैनल की मेज पे आ गए। दो ही दिन में उन्होंने तो इतना कर लिया और आप कह रहे कटोरा लेके वो घूम रहे हैं।
तो
वो इस्लाम धर्म जो स्वीकार करे, इस्लाम धर्म को माने, इस्लाम धर्म में आए, उनके धर्म में आए, उसके लिए दीवाने हैं। आप क्या कर रहे हैं? आपकी आईडी क्या कर रही है? आपके दर्शक क्या कर रहे हैं? आपके श्रोता जो एक महीना से ज़्यादा हो गया चिल्ला चिल्ला के कह रही है, 4 साल पहले तलाक हो चुका उसका, 2 साल से उसने हिंदू धर्म ग्रहण कर लिया, 2 साल से करवा चौथ कर रही है, होली दिवाली पाकिस्तान में मना रही थी। अपने बच्चों को और अपना वैलिड पासपोर्ट वीज़ा अपने माता पिता की मृत्यु के बाद भाई पर बोझ ना बने इसलिए भारत आई। वैलिड पासपोर्ट वीज़ा से दुबई आई क्योंकि डायरेक्ट फ्लाइट काठमांडू के लिए नहीं है। दुबई से काठमांडू आई, काठमांडू से रही 8 दिन, हिंदू सनातन संस्कृति से धर्म से शादी की।
लेकिन सर,
शादी के बाद भारत में हिंदू पत्नी बन के आई, अपने बच्चों को लेके आई, मकान बेच के आई, चिल्ला चिल्ला के कह रही है Sachin मेरा पति है। सीमा नसरुल्लाह जो अंजू वाइफ ऑफ नसरुल्लाह फातिमा बेगम, वो टेढ़े टेढ़े बैठे रहते हैं हर वीडियो में, रहते रहते टेढ़े टेढ़े बैठे। सीमा Sachin को पकड़े बैठी रहती है। इतना तो फर्क है। इसके बाद भी आप उसे नहीं मानना चाहते। यहाँ एटीएस जांच कर रही है, यहाँ उसे आते एफआईआर हुई, आते जेल गई, आते बेल हुई, बेल के बाद बेल की कंडीशन के आधार पर रह रही है।
तो सीमा को तो जो अब है फिल्मों में भी ऑफर मिले हैं फिल्म में काम करने का।
अब दोनों बातें आप करवा रहे हो, माँ भी बना रहे हो और फिल्मों की शूटिंग करा रहे हो, कैसे करेगी कूद कूद के?
हाँ।
तो पहले तो माँ बनेगी, फिर फिल्म की बात करेगी। अभी फिल्म की कोई बात नहीं है, वो सद्भावना मुलाकात थी, झूठ है और उसमें कुछ ऐसा नहीं, वो क्लैरिफाई कर देंगे हम। और उसने कुछ भी ऐसा नहीं है, फिल्म नहीं बना रही है अभी, ना वो रॉ की एजेंट बन रही है। अभी तो उसे अपनी इंक्वायरी करानी है, रॉ कर ले, चाहे NIA कर ले, चाहे IB कर ले, चाहे CBI कर ले, कोई कर ले उसकी जांच।
और अगर बात करें नागरिकता की तो वो अभी तक कहाँ पहुंचा, कितना टाइम?
नागरिकता के लिए हमने देश के महामहिम राष्ट्रपति जी के यहाँ याचिका लगा रखी है, आप सबको पता है। हमने कहा है अगर उसकी आप CBI जांच करा लें, रा से करा लें, NIA से करा लें, उसके बाद उसकी भी जांच करानी है तो आप ये जांचें कराएं।
जी।
और इस जांच करा के आप केवल CBI या IB या रॉ या NIA से कराने के बाद इनकी निगरानी भी करवाइए। ऑनरेबल हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के 5 जस्टिस की निगरानी करवाई, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, 5 जस्टिस की, रिटायर्ड जस्टिस हैं, उनकी निगरानी में जांच कराइए। फिर भी आपको शक रह जाए तो सीमा का, सचिन मीना का पॉलीग्राफी टेस्ट कराओ, नार्को टेस्ट कराओ, ब्रेन मैपिंग कराओ, लाई डिटेक्टर कराओ, सारी जांच करा लो। आप कहते हैं उम्र उसकी कम बड़ है, तो साहब इस देश में कोई महिला हो और दुनिया की कोई महिला हो, कागजों में तो अपनी उम्र सही लिखती है, बताती कभी उम्र अपनी सही नहीं है। ऐसे आदमी कभी अपनी आय नहीं सही बताता है और महिला कभी अपनी उम्र सही नहीं बताती है, ये मान के चलो। फिर भी आपको डाउट है तो उसके बच्चों का DNA करा लो, उसका ऑसिफिकेशन टेस्ट करा लो, जो जांचें करानी सब जांचें करा लो। जब सब जांचें सही हो गए, मान ली जाए सही, क्लैरिफिकेशन हो जाए, क्लैरिटी हो जाए, फिर सीमा को अपना भी बना लो और अपने देश की नागरिकता वैसे ही दिला दो जैसे यहाँ रोहिंग्या तो रह रहे हैं, रोहिंग्या तो गोली चलाते हैं नूह मेवात में, मारते हैं लोगों को, मंदिर पर हमला करते हैं, लेकिन सीमा तो करवा चौथ कर रही है, होली दिवाली मना रही है। सीमा तो बाबा अमरनाथ पे जल चढ़ाने जाएगी, सीमा तो माता वैष्णो देवी पे नारियल चढ़ाने जाएगी, सीमा तो कांवड़ लेके जाएगी सावन में गंगा पे और हरिद्वार पे, सीमा तो बद्रीनाथ केदारनाथ में भोले बाबा ओम नमः शिवाय बोलती हुई जाएगी, जयकारा लगाती हुई जाएगी, शेरावाली के जयकारा लगाएगी। सीमा तो बाबा धाम देवघर में जाएगी, सीमा तो उज्जैन में महाकाल के दर्शन करने जाएगी, ओंकारेश्वर के करने जाएगी।
तो अब ये माना जाए कि seema haider जो है, माफ़ कीजिए, सीमा मीना जो है वो अब कभी पाकिस्तान नहीं जाएंगी।
सीमा मीना, हमारा पूरा प्रयास है कि सीमा वाइफ ऑफ सचिन मीना भारत में रहें, भारत की नागरिकता ग्रहण करें, खुशी रहें। जैसे इस देश ने अक्षय कुमार कैनेडियन नागरिक को भी भारत में मना लिया, अदनान सामी पाकिस्तानी नागरिक को भारत में मान लिया, रोहिंग्या 1971 में आए बांग्लादेशी लोगों को अपना बना लिया, दलाई लामा जी के साथ तिब्बती नागरिक आए, उनको अपना बना लिया, उनको स्वीकार कर लिया। मजनू का टीला भरा पड़ा है, हिमाचल का धर्मशाला भरा पड़ा है तिब्बती नागरिकों से, तो क्या वो इतनी बुरी है? क्या रोहिंग्या से भी वो बुरी है? क्या 1971 में बांग्लादेशी आए और आज भी आ रहे हैं, मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ आपके चैनल पे कह रहा हूं, आज भी बांग्लादेशी हो रहे हैं, आ रहे हैं भारत में और आते हैं। देश के लिए खतरा है, लॉ एंड ऑर्डर के लिए खतरा है, लेकिन सरकार उनके लिए क्या कर रही है? उन पर शिकंजा कसने के बजाय हमारी सीमा पर शिकंजा कसने के। वो तो साहब आई है सात समंदर से, सात समंदर पार में तेरे पीछे पीछे आ गई, वो जुल्मी तेरी जान तेरे कदमों के नीचे आ गई। और जब तेरे कदमों के नीचे आ गई, अब तो उसके दिल से लगा लो, अब तो उसे गले से लगा लो, अब तो उसे प्यार कर लो, अब तो उसको कंधों पर बैठा लो, अब तो उसके बच्चों को सहारा दे दो, अब तो उसको अपना बना लो।
अच्छा, इस समय जो है एक Sachin को लेकर बड़ा ही मीम वायरल हो रहा है, इस पे आपकी प्रतिक्रिया जानना चाहूँगा कि कहा जा रहा है कि लप्पू सा तो Sachin है, बोलना उसे आवे ना, और ये seema haider मिल गई, क्या कहेंगे?
अरे साहब, ये केवल Sachin की बदनामी नहीं है। हाँ। Sachin की बदनामी तो होगी नहीं, सीमा का तो Sachin का प्यार पक्का है, वो तो टूटेगा नहीं। लेकिन इन मीम से मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ कहता हूँ, इन सारे मीमों पे केस डालूंगा मैं, जो बनाए लोगों ने, सब पे डालूंगा। कारण क्या है, इस देश में ऐसे कितने लोग सांसद हैं, IAS हैं, IPS हैं, पत्रकार हैं, न्यायाधीश हैं, वकील हैं, जज हैं, व्यापारी हैं, जिनकी पति पत्नी का रंग रूप एक सा नहीं मिलता है। मोटे पतले हैं, काले गोरे हैं, सांवले हैं, नीले पीले हैं, बहुत से लोग ऐसे हैं, गंजे हैं। तो साहब क्या वो छोड़ दें उनको, पत्नियां छोड़ दें पतियों को, और पति ऐसी पत्नियों को छोड़ दें, मोटी हो गई, पतली हो गई, बीमार हो गई। क्या टीबी के पेशेंट वाली पति पत्नियां नहीं हैं? क्या कैंसर के पेशेंट के पति पत्नियां नहीं हैं? क्या विकलांग पति पत्नियां नहीं हैं? क्या एक्सीडेंट में हाथ पैर कटने वाले पति पत्नियां नहीं हैं? क्या रोड एक्सीडेंटों में होने वाले पति पत्नियां नहीं हैं? क्या प्राकृतिक आपदा में घटनाएं होने वाले पति पत्नियां नहीं हैं? क्या कई बार ऐसी घटनाएं हो जाती हैं, अनहोनी घटनाएं हो जाती हैं, उनमें पति या पत्नी के किसी को ऐसी चोट, लाइलाज बीमारी हो जाती, चोटें लग जाती हैं, क्या वो एक दूसरे को छोड़ देते हैं? क्या एक दूसरे को हटा देते हैं? क्या ये जो मीम बनाने वाले कई घर सुखी हैं? अरे नहीं साहब, बहुत से लोग कितने हैं, कितने ऐसे लोग हैं पुरुष जिनकी पत्नियां बहुत सुंदर हैं, कितनी महिलाएं ऐसी हैं जो खुद उतना सुंदर नहीं, जिनके पति बहुत सुंदर हैं।
होता है ऐसा, लेकिन प्यार तो प्यार है। प्यार को क्या इमोशन देखेंगे, भावना देखेंगे कि सुंदरता देखेंगे? सुंदरता दिल की होती है, कार्य की होती है। चमड़ी की सुंदरता क्षणिक है। क्या 80 साल पे जब बुजुर्ग पति पत्नी हो जाते हैं फिर तो छोड़ो, फिर तो झुर्रियां पड़ गई, फिर तो दिखना बंद हो गया, फिर तो दांत निकल गए, फिर तो कमर झुक गई, फिर तो नो सेक्स, कुछ नहीं बचा, सारे लाइसेंस सस्पेंड, सब कुछ खत्म। तो क्या पति पत्नी नहीं रहते हैं, प्यार नहीं रहता? अरे प्यार तो तभी आजमाया जाता है, वो पथ क्या, पथिक कुशलता क्या, जिस पथ पर बिखरे शूल न हो, वो पथ क्या, पथिक कुशलता क्या, जिस पथ पर बिखरे शूल न हो, नाविक क्या धैर्य परीक्षा क्या, जब धाराएं प्रतिकूल न हो। उल्टी धाराओं में प्यार करना और उल्टे समय में प्यार करना, यही बड़ी बात है।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये तमाम चीज़ सुनी आपने। अगर आप Sachin और सीमा पर अगर मीम बनाते हैं तो सावधान हो जाइए। और जिस तरह से लगातार ये लप्पू सा Sachin, झिंगुर सा Sachin जो वायरल हो रहा है, ये लगातार अब सीधा जो है सीमा और Sachin के वकील साहब ने कह दिया है कि मीम बनाने के ऊपर जो है उनके ऊपर सख्त कार्रवाई की जाएगी। तो इस चीज़ से सावधान रहे। हालांकि एक चीज़ हम आपको बता दें कि seema haider जो है गर्भवती है और कुछ महीनों में जो है वो जल्द मां बनेगी और उन्हें जो है नागरिकता दिलाने के पुरजोर कोशिश भी की जा रही है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। कैमरा जर्नलिस्ट शानू कुमार झा के साथ मैं Vinayak Kumar, Delhi Uptodate.